एक बहुत ही गंभीर और महत्वपूर्ण मसले पर ये प्रेस कॉन्फरेंस है बंदुगण आप जानते हैं कि आम आदमी पार्टी के नेता राज्यसभा के सांसत संजे सिंग जी की कल एडी ने गिरफतारी की है शराब गोटाले के केस में गिरफतारी हुआ है और उसको लेकर जिस प्रकार की राजनीती आम आदमी पार्टी कर रही है ये आज पुरा देश देख रहा है यहां आदमी पार्टी का चरित्र है सीना ठुक करके घोटाला करो और जब पकड़े जाओ तो उस पर राजनीती आरंब करो मैं आज सवाल पूछना चाहता हूँ आम आदमी पार्टी से कि अभी तीन चार दिन पहले पंजाब में सुकविंदर सिंग कहरा जो पंजाब के कांग्रेस के विधायक है ड्रग्स केस में उनकी गिरफतारी होती है उनको ड्रग्स के केस में एरेस्ट किया जाता है पुराना केस था, केस चल रहा था, गिरफतारी होती है आम आदमी पार्टी प्रेस कॉन्फेरंस करके कहती है लॉविल टेक इस ओन कोर्स जब पंजाब में जहां आपकी सरकार है वहाँ पर कांग्रेस जो आपकी विपक्षी पार्टी है जब उसके सदस्य और उसके विधायक गिरफतार होते हैं तो लॉविल टेक इस ओन कोर्स और जब आपके विधायक या आपके सांसर गिरफतार होते हैं शराब घोटाले में वहाँ ड्रग्स का केस था यहाँ शराब का केस है तो आप कहते हैं लॉव शुड नॉट टेक इस कोर्स यह तो बॉखलाहट का मामला है यह डबल स्टैंडर्ड आखिरकार क्यूं है यह सवाल भारती जनता पार्टी आजाम आदमी पार्टी से पूछना चाहती है बंदुगन आखिरकार यह शराब घोटाला क्या है और यह जो गिरफतारी हुई है संजय सिंग जी की यह क्यूं हुई है आप सभी जानते हैं 2022 में शराब घोटाले को लेकर यह जो लिकर स्कैम हुआ था दिल्ली के अंदर इस शराब घोटाले को लेकर CBI ने Central Bureau of Investigation ने एक केस दर्ज किया थी चुकि इस पूरे मामले में मनी लॉंडरिंग हुई थी और जहाँ भी मनी लॉंडरिंग होती है वहाँ प्रवर्तन निदेशालय अर्था जिसको अंग्रेजी में Enforcement Directorate ED कहते हैं वह भी केस दर्ज करता है और चुकि यहाँ मनी लॉंडरिंग हुई थी इसलिए ED ने भी केस दर्ज किया कई लोग इसमें जेल में गए मनी शिशोदिया जेल में गए कुछ अधिकारी भी इसमें जेल में गए हैं और कुछ व्यवसाई जो इस पूरे प्रक्रिया में घोटाले में जुड़े हुए थे वो भी जेल में गए आप सभी जानते हैं कि कुछ व्यवसाई जो जेल में गए थे कुछ बिजनेसमेन बनो वो approver बने और जब दिनेश अरोडा approver बने तो जिस प्रकार की बातों को उन्होंने सामने रखा वो आज public domain में है मैं जो भी कह रहा हूँ अपने मन से नहीं कह रहा हूँ मेरे पास कुछ ऐसा information नहीं है जो किसी और ने मुझे बताया है ये सब कुछ public domain में है दा दिनेश अरोडा turned into an approver एक बर approver बनने के पस्चात उन्होंने बहुत महत्वपुन बातों की खुलासा की किन बातों की खुलासा दिनेश अरोडा ने किया दिनेश अरोडा जो approver है उसने कहा दो हजार बीस में 2020 में संजे सिंग जी ने फोन किया दिनेश अरोडा को और संजे सिंग जी ने मुलाकात की दिनेश अरोडा के साथ दिनेश अरोडा जो businessman है जो restaurant चलाते हैं दिल्ली में उनको संजे सिंग जी ने 2020 में फोन करके कहा कि चुनाव दिल्ली क्या रहे है मोटा पैसा इखटा करना है आप restaurant और बार वालों से बात करो और ये पैसा इखटे करने का काम करो और आप देखिए किस प्रकार से इस बात को लेकर पैसा इखटा करने का काम दिनेश अरोडा ने पूरे दिल्ली में businessman और बार के जो सदस्य थे उनको लेकर उन्हों ने रेस्टूरेंट और बार के जो लोग थे उनको लेकर एक मोटा माल इखटा दिनेश अरोडा भी किया और केवल संजय सिंग ही इन्वाल्ड है ऐसी बात नहीं है संजय सिंग ने दिनेश अरोडा को मनीश शिशोदिया से भी मिवाया और बाद में लाखों में पैसा कलेक्शन करके ये पैसा मनीश शिशोदिया और संजय सिंग के हवाले दिनेश अरोडा नी किया बदले में क्या मिला बदले में दिनेश अरोडा को क्या मिला जिसको अंग्रेजी में quid pro को कहते हैं आप अगर charge sheet पढ़ेंगे तो दिनेश अरोडा खुद स्विकार करते हैं कि उनका कोई मामला excise department में फसा हुआ था Some of his issues were stuck in the excise department और बदले में दिनेश अरोडा ने कहा मैंने मोटा माल इखटा किया है ये पैसा मैंने मनीश शिशोदिया और संजे सिंग को दिया है संजे सिंग के कहने पर तो मुझे इस excise के case से निकाला जाए मुझे इस excise के काम में मदद की जाए मनी शिशोदिया ने संजय सिंग के कहने पर 16 के केस में मदद करते हुए दिनेश अरोडा को मदद दिया तो आप सोच के देखिए किस प्रकार से एक क्विड प्रो को का मामला बनाया गया किस प्रकार से इस विशे को एक दूसरे के लिए मदद की गया बंदुगन मुझे तो बड़ा आश्चरे लगता है कि इतना बड़ा मामला होने के बाद हुई जब जैन्वरी में एक्साइज डिपार्टमेंट ने इडी ने संजे सिंग के नाम को अपने चार्ड शीट में दाखिल किया चार्ड शीट में लगाया उस समय काफी हंगामा और बवाल कटा आपको याद होगा संजे सिंग जी ने प्रेस कॉंफरेंस किया था और कहा था कि इडी ने गलती से मेरे नाम को अपने चार्ड शीट में लिखा है केवल संजे सिंग नहीं अरविंद केजरिवाल जी ने भी कहा कि संजे सिंग ने हड़का दिया एडी को पैंट गीली हो गई इत्यादी इत्यादी मगर वास्तविक्ता यह थी कि एडी ने संजे सिंग जी के नाम को अपने चार्ड शीट में चार जगह लिखांकित किया था दे एडी हैड पुट जिसमें से तीन जगह सही था एक जगह टाइपो एरर होने के कारण नाम जुड़ गया था जिसको की कोर्ट में एडी ने कहा कि तीन जगह जो संजे सिंग के नाम को लिखा गया है ये सही लिखा गया है उसके बावजूद जिस प्रकार का ड्रामा संजय सिंग अर्विंद केज़िवाल और हम आदमी पार्टी ने किया है यह सब आप देख सकते हैं आपके सामने अर्विंद केज़िवाल और संजय सिंग यह जूट बोल रहे थे कि एडी के चार्चीट में उनका नाम नहीं ते यह शराब नीती आखिरकार क्या है इ अगर कुछ नहीं निकला तो गिरफ्तारी कैसी हो सकती है आप मुझे यह बताइए कि जो पिक पॉकेटर होता है जो जेव कत्रा होता है जब जेव कत्रा पकड़ा जाता है तो उसके घर से उसके जेव से बटवा निकलता है उसके जेव से एक पर्स निकलता है जब चेन स्न पकड़ा जाता है तो उसके घर से टूटी, बकेट जो इत्यादी वो चोरी का समान इखर्टा करता है वो चोरी का समान निकलता है जब डकेट पकड़ा जाता है तो उसके घर से चर्रे और पकटे पकड़े जाते हैं मगर जब भरस्टाचार का डॉन पकड़ा जाता है तो उस उसके घर से बटवा नहीं निकलता, उसके घर से चेन नहीं निकलता, उसके घर से कोई चोरी का टोटी नहीं निकलता, उसके घर से छर्रे और बंदूक नहीं निकलते, उसके घर से incriminating documents अर्थात दस्तावेज निकलता है, दस्तावेज, जो कई बार mobile phone के अंदर और कई बार laptop और सुथरों के हवाले से कह सकता हूं मेढिया के सुथरों के हवाले से यह ख़बर है कि जिस Prakार कल रेड वा संझेय सिंग्जी के घर में और जो संझेय सिंग्जी के घर से निकले रहा है as far as the incriminating documents that have been procured from the house and the premises of Sanjay Singh is concerned as far as media sources are to be believed they say that these documents are going to increment these are going to in fact यह फसाएगी यह किसी ना किसी ऐसे वेक्ती को फसाएगी जो आम आदमी पार्टी के चेन में बहुत बड़ा है आज आप एक बात जान लीजिए यह आम आदमी पार्टी यह कोई जेब कत्रा नहीं है यह आम आदमी पार्टी कोई चेन स्नैचर नहीं है यह आम आदमी पार्टी कोई चिंदी चोर नहीं है यह आम आदमी पार्टी कोई साधारन डकैत नहीं है यह डौन है भरस्टाचार के डौन इस कारण से जिस प्रकार की बौकलाहट आमादनी पार्टी में आज देखने को मिल रहा है ये पूरा हिंदुस्तान देख रहा है और जहां तक अर्विंद केज्रिवार और आमादनी पार्टी का सवाल है ये जो परशन बीच-बीच में उठाते हैं और कहते रहते हैं ये आज इन्होंने मनीशी शोदिया को गिरफ्तार कर लिया आज इन्होंने फ़लाने को गिरफ्तार कर लिया कलब हो सकता है इसको गिरफ्तार कर ले क्यूंने law will take its own course और कानून में साधारन था ascending order में गिरफ्तारी होती पहला चोटा चोर पकड़ा जाता है उसके घर से फिर कागज निकलता है फिर वो बताता है कि अरे मुझे तो फलाने ने बताया था उसके बाद बड़ा चोर पकड़ा जाता है उसके बाद थोड़ा बड़ा चोर और पकड़ा जाता है और अंततो गत्वा सबसे बड़ा जिसके कहने पर ये सब कुछ हुआ था वो पकड़ा जाता है इस कारण से इसमें किसी प्रकार का संदेह मत रखिये कि किसी को छोड़ा जाएगा जो लोग इन्वाल्व है इस सराब घुटाले में क्यूंकि इसमें करोडों के राजस्व की नुकसान हुई करोडों के राजस्व का नुकसान हुआ है जो लोग इसमें इन पार्च 2021 को नई शराब नीटी न्यू एकसाइस पॉलिसी दिल्ली सरकार ने बनाया था और 17 नवंबर 2021 को इसे लागू किया गया था 17 नवंबर 2021 उस समय खुद अरविंद केजरिवाल जी ने प्रेस कॉन्फरेंस करके कहा था कि पूरे विश्यों में इस प्रकार की शराब न की पैसा कमाया ऐसा बताए दुनिया में कहीं आपने सुना है शराब की बोतल ज़्यादा विखे और पैसा और राजस्व कमाये ऐसा पूरे विश्यों में कहीं नहीं होता है ये पहली बार पूरे विश्यों में ऐसा हुआ बंदुगन भारतिये जंता पार्टी ने कुछ आपने पहली बार ऐसा हुआ दिल्ली में और क्यों किया ऐसा कि कानूनी सला के बावजूद आपको एक्साइज डिपार्टमेंट ने कानूनी सला दिया था कि आप अपने पुराने शराब नीती को मत बदले। उसके बावजूद आपने पुराने शराब नीती को बदला क्या कारण था आपने बदला क्या कारण था कि मैनुफेक्चरर के हाथ में रिटेल देना ये गैर कानूनी है मगर आपने मैनुफेक्चरर के हाथ में रिटेल दिया क्या कानून था कि पहली बार हिंदुस्तान के कि राज्य में ऐसा हुआ कि पहले शराब पे कमिशन 6 प्रतिशत का होता था माफ कीजिएगा पहले 2 प्रतिशत का कमिशन होता था उसे बढ़ा करके 12 प्रतिशत का कमिशन किया गया और उसमें से राउंड ट्रिपिंग करके 6 प्रतिशत आम आदमी पार्टी के ट्रेजरी में जा काम कारोबारियों का private individuals का ताकि ये पैसा आम आदमी तक पहुंचे इसके पीछे मनीश शोदिया और संजय सिंग थे इसलिए बेधड़क कानून अपना काम करेगी और जो लोग जनता के पैशा को सराप के माध्यम से लूटने का काम कर रहे थे उनको छोड़ा नहीं जाएगा क्या कारण था कि 145 करोड रुपिया ये शराब कारोबारियों का माफ किया गया वह भी बिना किसी कैबिनेट के नोट के बिना कैबिनेट के मनजूरी के 145 करोड रुपे शराब कारोबारियों का माफ किया गया किसने इजाज़त दी अगर संजे सिंग जी और मनीश तक पहुचना चाहिए एरपोर्ट जोन में एरपोर्ट अथॉर्टी ने शराब के ठेके खोलने को मना कर दिया उसके बाद 30 करोड रुपए एरपोर्ट जोन के जो लाइसेंस होल्डर थे शराब के दुकानों उनको आपने वापस कर दिया जबकि ये पैसा जब थोना कि आप बताईए आखिर क्या कारण था कि बिना किसी ठीक ठाक तरीके से रिसर्च किये हुए जिस शराब नीती को आप लेकर आये थे अंततो गत्वा आपको ये शराब नीती वापस लेनी पड़ी क्यूं वापस लेनी पड़ी ये शराब नीती अगर ये exercise policy ठीक थी तो इस काम की बात की होती कोट में जाकर आपने सही आकड़े रखे होते तो आपके डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर मनीश शिशोदिया क्या आज तक जेल के अंदर होते हैं आप बताईए आप तो कहते हैं कि मैं मनीश शिशोदिया जी को विश्व का सबसे अच्छा सिक्षा मंत्र मेरे करीबी मित्र है जब मनीश शिशोदिया जी गिरफतार हुए थे तो आप उनके घर चले गए थे जैसे आज संजे सिंग के घर गए हैं आप उनके घर चले गए सब कुछ आपने किया मगर कोट में आपके पास अगर तथ्य होता तो पेश करते तो आज सत्तेंद्र जैन और मनीश शिशोदिया बाहर होते बेल पे कोट के अंदर नहीं होते कोट के अंदर वियाईपी ट्रीटमेंट नहीं ले रहे होते जब भी कोई आम आदमी पार्टी से चाहे राशन कार बिनाने के लिए पकड़ा गया हो चाहे फरजी डिगरी के लिए पकड़ा गया हो चाह वो एक दिन नजर नहीं आते हैं संजे सिंग जी के साथ भी यही होने वाला है अप्चारिकता निभादी है उनके घर पे जाके प्रेस कॉंफेंस करके अब मूड के देखने वाले नहीं है और याद करिए कल अर्विंद केज़िवाल जी प्रेस कॉंफेंस में कह रहे है ते प गुजरात के चुनाओ थे गुजरात के चुनाओ के समय मनीश इशोदिया जी की गिरफतारी हुई थी आप ही ने प्रेस कॉंफेंस करके कहा था कि मनीश इशोदिया की गिरफतारी हो गई छे प्रतीशत वोट बढ़ जाएगा आम आदमी पाटी जीत जाएगा आम आदमी पाटी प्रचंड बहुमत के साथ गुजरात में सरकार बना रही है इसके ये मोदी जी डर गए है जमानत जब्त हुई आगी एक सीट नहीं जीत पाया आप वहाँ पर और आज फिर से वही डायलोग फिर से वही डायलोग डर गए बौखला गए अरविंद जी हम डरे नहीं हम बौखलाते नहीं हमने कमर कशा है भरष्टचार को मिटाना है और आप जैसे लोग जिनोंने पन्ने निकाले थे कि ये देश के सबसे भरष्ट नेता है जिनमें लालू प्रशाद यादव का भी नाम था जिनमें सोनिया गांधी का भी नाम था जिनमें राहुल गांधी का आज गलब ही करते फिर रहे हैं उनके साधारविंद केजरिवाज आपके ही शब्द थे ये देश के सबसे भरस्ट नेता है उनके साथ आज घमंडिया अलायंस आप बना रहे हैं, डरे घमंडिया अलायंस, आपने चोरी की है, आपने भष्काचार किया है, तो डरना को पढ़ेगा, क्योंकि जनता की पैसा कोई लुट लेगा, ये नहीं हो सकता है, ना खाऊंगा, ना खाने दूंगा, हो सकता है अरव सारा भारतिय जंतापाटी आपको याद दिलाती है, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा और जिसने खाया है उससे निकलवाऊंगा, बहुत बहुत धन्यवाद।